हेलो गुड मॉर्निंग दोस्तों 26 जून 2018 की प्रिलिम्स अप्डेटर स्रीज में आपका स्वागत है आज की इस लेक्चे में हम दा हिंदू प्य भी न्यूज होएं है कि जो इंपोर्टेंट न्यूज है वो हम यहाँ पर कंप्लेट करने वाले तो चलते हैं आज की हमारी डि क्यों में के यंदतर हैं क्यों मंगोलिय के और की जुथ दोरह लोकेशन काफिश्ट के हैं क्यों मंगोलिय सॉक्षिन जैना कि just close में यहां पे, इस की लोकेशन है, यहां भेसित करें, जो आए यहां पे होगया है हमारा प ये आपयार जाहरा इंडिया यहां पे जो गया है ऑफिर यहां पे आते हैं मंगोली आपर देख्सकते, जोarken योपी हो जाती है लेंड लो कंट्री है पूरी, अब हम चलते हैं आगे अगली जो नूज आई है हमारी वाई है इंडिया और बांगलादेश के बारे में कि इंडिया और बांगलादेश ने दोनों ने नेवी एक साइज है वो बात के ने की स्टार्ट की है अभी मल एक तरीक से हम बोलें दोनों ने institute और corporate है वो उसकी start किये, corporate की बाद किये, यहाँ पर किये institute एक corporate का मतलब ही होगा है कि ने एक institute बनाया जा रहा है जिसके उसे दोनों के जो navy हो आपस में corporate होगा है एक दूसर का सही होगा है वो करेंगी यहाँ पर और पेट्रोल का मतलब आपको बता है कि एक तरीक से निगरानी के लिए patrolling vessel होते हैं से मुईत concept यहाँ पर हैं कि आप चेक्ति जानते हो कि इंगले और इंडिया और बंगलदेश दोनों का border share होता है वो दोनों को काफी खतरा रहते है नेविल वाले एरिया से मतलब समुद्री मार्क से कि वहां से refugees वगरा नास के और भी खाव सारी issues होते हैं तो उन सब के लिए दोनों ने joint एक तरीक से coordinate petrol है उसकी स्टार्टिंग केने की बात है वो किया है तो एक तरीक से हम बोच सकते हैं कि operation interaction होगा इससे बहुँ बढ़ेगा इसके साथ ही defense relation है इंडिया और बंगलदेश के वह यहां से improve होने वाले है तो यह आपको धानक रहा है कि recently इंडिया ने किसके साथ निया corporate है वो sign किया है यह अब भी होगा यहां पर बंगलादेश इससे पहले भी इंडिया ने काफी corporate sign किया है corporate sorry जैसे के बात करें इंडोनेसिया की मैनमार की और थाइलेंड की तो इनके साथ हमारे already sign है इनके साथ जब हमें जरूरत पड़ती है कि हाँ आप हमें नेविल एक्साइज या कुछ ना कुछ इस्टेफ बुठाने तब इंडिया नेवी है वो उनके साथ एक तरिगे से जो भी corporate है वो sign करती है और आगे उनको जाती है और basically इंडोनेसिया मैनमार थाइलेंड है यह हमारे आपको बढ़ता है कि एक इस पॉलिश में भी काफी एहम होते है इसलिए government पर ज़्यदा फोकस कर रही होती है कि यह दर से हमारे रिलेसन इंप्रूव हो तुमारी energy security और कोफी सारे issues है जहां पर हमें काफी यत्तक benefit है वो मिल सकते है तो इस तरह के से current को लेके news थी तो हमने इसको यहां पर discuss किया चलते हैं अगली न्यूज की तरफ अगली जो न्यूज है हुआ यह सूरिय सकती किसान और योजना के बारे में सूरिय सकती किसान योजना है वो एक चुली लेकिया है गुजरात गुर्मेंट के दोरा यह चीज़ आपको यावे पहली चीज ही धान रखनी है क्यों नाम से षरक टतरा चलता है कि सूरिया सकती किसान और किसानों को सॉलर इंडरेजी के बारे में कुछ बात हूद की जारी है है तो इसका मैन मोटो यह है उसके इनकम अज़ना करते हैं uda किसान यह उनको ने कर देके ने उनक्स solar energy promote करने के लिए काफी सारे equipment और काफी अफंड़ उनको दिया जाएगा अब अगर किसान solar energy produce कर रहे हैं तो इसका होगा क्या जैसे जब भी उनको खेतों में पानी वगरा देना होगा के लिए government एक initiative लिया है जो कि पहले बहुत बड़ा इसू चल रहा था पहले इसू यह चल रहा था कि इसके बाद में रेट होगी साधी रुपे पर unit पर unit पर इसके बाद में रेट होगी साधी रूपे पर unit तो इस तरह का concept government यहाँ पर लेखिया यह है तक कि किसानों को लोस नहीं हो तो यह काफी अच्छा concept है इसमें साथ ही government ने कुछ और टार्गेट डखे हैं इस इसके में होगा क्या कि government financial aid दे रही है जिसके कि 60% जो पैसा है वह तो देटेट और सेंट्रल गौर्मेंट दोनों मिलनके ठीक है 5% जो पैसा है वो देना होगा जो भी किसान है उसको तूरें देना होगा इसके आज में बचा 35 % बचा तो 35 % पैसा है वह यहाँ पे loan की form में त्यार किया गया जाएगा यह सारा concept यहाँ बना सकते हैं जैसा कि देखो मैंने आपको बताया था कि आंसर राइटिंग के लिए निचे आपको डिस्क्रिप्शन बोक्स में लिंक मिलेगा इसके साथ आप वेलकम यूपेज से की जो पेज फेस्बुक बेज वहां से भी आप जा सकते हो अनकेडिम की वेबसाइट हैं वहाँ लगबग आट-दस लेक्टर हैं वह अप्लोड किया जा चुके हैं उनमें कुशन से हो हिंदी और इंग्लिस दोनों मीडियम में तो आपको लेंग्वेज और वहाँ पे नहीं होगा तो आप वहाँ पे डेली आंसर राइटिंग प्रेक्टिस से हो कर सकते हो इसके बाद में शुक्राइए पिर पेसी नहीं बड़ेगा तो ये काफी benefits के होने वाले हैं चलते हैं अगली अगले जो हार्टिकल है हुआ है रिमूर डेटएब्रीष मिंसिन के बारे में तो देख हलेता है क्या mission है ये इनगोर्य काम तो होता है मलभा मलबह की बात करते तो की बात कहा का ह यह और यह मैंनली स्पेस की देखो इस पेस के अंदर आपको पता है सभी कंट्री जना वह एक तरीक से होड की फोर में कुछ ना कुछ लांज कर रही होती है आज चाइना ने का दिया कल इंडिया कर रहा है पर सो यूएस से कर रहा है फिर कोई कंट्री कर रही है मतलब लगात जानते हो कि अगर स्पेस में इतने सारे सीज़े भेजी जा रही है तो खराब भी तो होती होंगी वेस्ट हो जाती है कुछ टैम बाद तो वेस्ट हो जाती है तो कच्रा जाता कहाँ पर जो उनका मलबा बसता है वो मलबा एक चुली एर्थ के चारोर जो है उसी में घूमता रहते है दिद्र चारों तरफ अब यहां पर कोई सेटलेट काम बाद परफेक्ट सेटलेट अब इस वाले एर्ये में काम कर रहा है अगर मलबा इससे टकरा गया तो होगा क्या विसलिए जो सेटलेट एगा खतम हो जाएगा तो इस तरीके से हो क्या रहा है अभी स्पेस के तो इस तरीके से इसको हटाने के लिए जो कच्रा हो गाने मलबा इसको हटाना पड़ेगा विश्ली स्पेस से और इसको हटाने के लिए यह जा रही है और यह यह जा रही है और यह जो और बीट मिसन पासवर मिलब एर्थ के बाहर जो और बीट में हम एक्चुली देखेंगे कि जो एक्ट्वीट मलबा है ना जो मिलब एएमनलव से से उसको खतम किया जाए है वाँ से यह कोज़ेट है तो अब यह क्या गया है कि जो भी टेक्निक वगरा यूज कि जाएगे कि वह इस मलबबा काई से उसको वेरिफाइक करने के लिए यूर्पी ने एक देवलिब्म प्रोजेक्ट है वो चला है तो यह सारा कॉंसेप्ट आई हो आपको यहां पर समझ में आ गया होगा क्या बाते हां पर की गई है इसका मैं मोटो यह था कि जो भी वहां पर यह एक्टिव डेब्रिस है ना इसको हटाने के लिए जो भी टेक्नोलोजी का यूज करना है तो वो क सारा सीन था हो मैंने आपको बता दिया कि रिमूट डेब्रिस मिशन है क्या चलते हैं आगे अगला जो आर्टिकल हो है चिलका लेक के बारे में कंटेक्स्ट कुस ऐसे है एरपोर्ट अथर्टी ओफ इंडिया ना उसने अभी यह सो जाय या अभी उन्होंने डिसाइड किया मतलब होता है जो दो चीजों पर चल रहा है इसके साथ उपर जमीन हवा में भी चल तो अभी यह प्लान कर रही है कि वहां पे जो यह एरक्राफ इसका यूज क्या जाए इससे क्या होगा कि वहां पर चीजों को बढ़ावा है वह मिलेगा तो यह सारा कॉंसेट है चिलका ल में बेओ बंगाल में उस एरिय में इसके साथ ही चलका लेकर पांच गुज़रता है जो कि काफीमपूरण चला लेक जेस ब tennis पहां से पूस्तलि उसका साथ है इसके साथ खते है जो जो चलका लेकर लेंगून है इंडिया गतु और वेट गये तरह कि देखा जाए तो लाइट का सबसे लंबा जो लेंगून है वह एक्चूली यहां पे कोलेड़ोईन तो यह कोलेड़ोईन जो बेरियर रीफ है इसको बेरियर रीफ के नाम से भी जानते हैं और यह लेंगून बे दोनों तो अगर आपको एक्जाम में से आपके पास कोई ओप्सन नहीं को समझ में या रहो तो उस कंडिसमें हो सकता है आपके लिए हेलफुल हो जाए कि पर जो बेरियर रीफ है वो फेस्टिपी कोसियन में ही तुड़ी जाना है तो इस तरह से आप इनका यूज हो कर सकते हो तो व बेरियर रीफ या करोडियन लंगून के दोनों के नाम से से जाना जाता है इसके साथ ही चिलका लेक है उसमें बेर डायोसिटी होर्सपोर्ट भी काफी अच्छा है और इंडिया की पहली रामचर साइट भी है ये चीज भी हमें पता होना चाहिए पहले यह मोनिटेक्स रि इसमें जिसमें के बड़ सेंचूरिय है और वहां पर वेट लेंड भी है इसके साथ मेंग्रोफ भी है तो हम लोग काफिज दा बाइव डावश्टी इस वाले एरिया में एकुल मिला के बाद यहां पर यह की गई है चलते हैं आगे आगे जो निउस्तिवा हमनें डिसकस कर तो तो जTHO parkary का सौर्गी schism किया है हम देख रहते हैं ओपे का मतलब ह इसके लिए काम करते हैं, तो अब भी न्यूज यह है कि ओपे कंटीज ने इस बात पर सरव सहमती बना लिये, कि अब हम ओविल का प्रोडक्शन हो बढ़ा देंगे, तो एक तरह से सभी कंटीज है उन्होंने एक तरह से आरो मलब बाचित की और ओपे कंटीज इस बात पर रा बस जो सींधा बता दिया, अब यहां पर एक वर्ड आता है, टाइट ओल क्या होता है, टाइट ओल का मतलब होता है, एक तरके का ओली होता है, यह जो की पाया जाता है, यहां पर एंफिवियल सेल सोरी, इसके साथ ही लाइम स्टोल जो रोग होती है, लाइम स्टोल लोग हो होती है रोग होती है चटान होती है उनके अंदर पाया जाता है इसके साथ ही एंदर जो सेल होती है जिनको भेधा नहीं जा सकता मतलब जिनके आरपार कुछ रिजन नहीं जाती है उन आँच के बारे में वी जर्व में पया जाता है, मниलब काफी मुशल्स से अंदर दरारों के अंदर भरावा हो को लता है, उसको बोलता है टाइट ओल, तो यह आपको देना कि टाइट होता कहा है जिस तरह की से तो को सैल गेस का कॉंसेट क्या होता है कि दरारों के अंदर थोड़ थो भी मातर में पाय साती है तो सेम वही कॉंसेट ही है कि यहाप आप इसे ने निजेज आ गई होगी नेक्स जो न्यूज है वह यह है कि एक सब्सक्राइब के बारे में और AIIB के बारे में AIIB कंटेक्स्ट के हैं वो भी हम देख लेते हैं कंटेक्स्ट यह है कि जो AIIB है उसने अभी यहां पर फंड है वो प्रड़ किया है AIIF को अब क्या है AIIB अब तो देखने वाले हैं आपर ACN Infrastructure and Investment Bank है AIIB उसने अभी NIF, NIF का मतलब है National Investment and Infrastructure Bank तो इसको फंड दिया है लगबग 100 billion dollar का भिवात यहां पर की जा रही है तो अब हमारे लिए यहां पर important होता है एक तो AIIB important होता है और एक होता है NIF important होता है तो सबसे पहले हम NIF को यहां पर डिसकस करते हैं जो कि एक investment vehicle है इंडिया में funding प्रवाइड करने के लिए कि इनको ग्रीन फिल्ड प्रोजेक्ट को फंडिंग देता है ब्याउन फिल्ड प्रोजेक्ट को फंडिंग को फंडिंग देता है और मैनलेस की फंडिंग खर आज गली इंट्राचेक्टर में जदा जा रही है पर यह ध्य पंड्र हो दिया गया तो यह सारा सेनमे आपको इसमें बता दी है ग्रीन फिन और ब्राउन फिल्ड प्रोजेक्ट की बात हुआ हि हम करते है ग्रीन फ्रयक्ट का मतलब होता है कि एकदम नया प्रोजेक्ट मलब पूरा स्टार्टिंग से बनेगा पहले कुछ कुछ भी नीवा हुआ है वहाँ पर ब्राउन फिल प्रोजेक्ट का मतलब यह है कि पहले थोड़ा बहुत काम हुआ जैसे मालो कि कोई घर है वो पहले कोई नीव यह उंडली हुई है उसमें यह बनावा है कि हाँ यह बाहर की बाउंटरी होगी ऐसे ऐसे घर बनाना यह ठीका जादा दूरा काम हुआ थोड़ा काम पेंडिंग रहा गया तो उसमें जो पेंडिंग काम करने के लिए पैसा लगए वह जाएगा डाउन फिल प्रोजेक्ट के अंडर और ग्रीन फिल का मतलब होगा है पूरा फ्लोट एकदम नया लिया है सब कुछ स्टार्टिंग से बना है और इंडिया इसका सेकिंड लार्जेस्ट इस्टेकोल्डर है मुझा सबसे नम्मर पर आता है चाइना उसके बाद में बात आती है हमारे इंडिया की इसके साथ ही आपको दो चारा करत बेसिक फेक्ट और बताऊं तो यह इंपोरेंट ही हो जाते है कि स्टार्टिंग में जब AIAB बनाय गया था तो यह बनाय गया था है 100 बिलियन डोलर की हल्प से तो यह चीज़ आपके ध्यान रखना है है हैड्कॉर्टर से इसका बीजिन में तो आपको यह चीज़ कलियर हो जाएगी इसके साथ एक बैंक और है वह भी आपको याद होगा ADB के नाम से ADB है वह यूएसे और जापान मेंबर नहीं है इसके तो अभी इस चीज़ को लगके कन्फूज मत होना USA इसका मेंबर नहीं है और जापान भी इसका मेंबर नहीं है यह काफी इंप्रेंट फिक्र बन जाता है क्योंकि तो एक ADB बैंक भी है Asian Development Bank वह एक्चुली Social और Economic Development के लिए वह ब यह बी है उसके अंदर USA जापान है यहां पर बात को की जा रही है तो यह कुछ बैसिक चीज़े थी डिफ्रेंस तो मैंने आपको यहां पर बता दी इसके लोग अगर आपको कोई भी इस्यू हो तो आप कमेंट बोक्स में बैसे जग पोच सकते हों तो फिलाल की discussion में इतना यह थैंक यू अर्मच फॉर डिसकेशन